शुभ प्रभात बच्चों, ये आपकी हिंदी की कक्षा है और आज हम हिंदी में एक कविता पढ़ेंगे जिसका नाम है गिरे ताल में चंदा मामा। तो बेटा, जब हम लोग छोटे होते थे ना तो हमारी मम्मा हमें एक कहानी सुनाती थी। कहानी कुछ ऐसे थी कि एक बार श्री कृष्ण भगवान होते हैं, वो बहुत जिद करते हैं कि मुझे चंदा मामा चाहिए, चंदा मामा चाहिए। काफ़ी जब वो रोने ही लग जाते हैं, काफ़ी जिद करने लगते हैं तो यशोदा माता क्या करती हैं, एक ट्रिक लगाती हैं। वो क्या करती हैं, एक बड़ा सा बर्तन लेती हैं और उसमें पानी भर देती हैं, छत पे रखती हैं और जैसे ही चंदा मामा की परछाई उसमें दिखती हैं तो वो कृष्ण भगवान को कहती हैं कि लो, ले आई मैं तो आपके लिए चंदा मामा। और जैसे ही उसे पकड़ने के लिए कृष्ण भगवान हाथ मारते हैं तो वो सारे पानी से भीग जाते हैं। बाद में यशोदा माता बहुत हंसती हैं और ये जो कहानी है, इससे हमें ये सीख तो मिल गई कि कुछ एक चीज़ें ऐसी होती हैं जो इम्पॉसिबल होती हैं। हर किसी को चंदा मामा नहीं मिलते हैं। कुछ ऐसे ही सेम थीम पे ये कविता है। जब मैंने इसे पढ़ा तो मुझे वही कहानी याद आ गई, इसलिए मैंने आपसे शेयर की। अब हम लोग भी इस कविता को पढ़ेंगे। कविता है जिसका नाम है गिरे ताल में चंदा मामा। गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। फंसे जाल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। सबने देखा एक अचंभा, मछुआरे ने जाल समेटा, कहीं नहीं थे चंदा मामा। कहाँ गए जी चंदा मामा? मछुआरे की मती चकराई, छांग छरोखे बोली ताई। पानी में कुछ, पानी में जो दिखता बुद्धू, वो तो है चंदा की परछाई। बहुत ही सुंदर कविता है बेटा। हाँ जी बेटा, अगर आप अपनी पाठमाला ओपन करेंगे तो इस तरीके से आपको पेज दिखेगा। इस पेज में आपको ये कविता का हेडिंग है, गिरे ताल में चंदा मामा। बहुत ही प्यारी कहा कविता है ये, हम लोगों ने पढ़ी अभी अभी। आप लोग भी प्रैक्टिस कीजिएगा। इसमें हम लोग चंदा मामा के बारे में बातचीत करेंगे। चंदा जो है बेटा दूर आसमान में रहता है, देखते हैं ना, रात को दिखाई देता है, तारों के साथ आता है। सुबह, दोपहर, शाम को अपनी परछाई देखें, क्या अंतर होता है। ये आपको एक एक्टिविटी बताई गई है यहाँ पे कि आपको सुबह, शाम और दोपहर अपनी परछाई देखनी है। देखिएगा सुबह के टाइम पे आपकी परछाई कौन सी डायरेक्शन में होती है, आप कहाँ खड़े होते हो, परछाई किधर होती है। दोपहर के टाइम पे परछाई का क्या साइज़ होता है, किधर परछाई होती है और शाम के टाइम में क्या डिफरेंस होता है।
इस कविता में हम लोग विलोम शब्द सीखेंगे। मात्राएँ फिर से आ चुकी हैं, बड़ी की मात्रा और छोटी की मात्रा, पर्यायवाची शब्द हैं और अनुच्छेद लिखना। ठीक है, ये सारे काम करेंगे। कुछ शब्द यहाँ पे हैं अचंभा। अचंभा मीन्स कोई ऐसी बात जो हमें आश्चर्यचकित कर देती है, हैरान कर देती है। मति, मति मीन्स बुद्धि। अब आते हैं कविता पे। चंद्रमा का आकार हर रोज़ बदलता है। अगर आपने कभी गौर किया हो तो कभी तो चंदा मामा होते ही नहीं है, अमावस्या की रात होती है और कभी चंदा मामा पूरे दिखाई देते हैं गोल गोल से आसमान में चमकते हुए पूर्णिमा की रात को। कभी बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं, पतली सी लाइन ही हमें नज़र आती है, फिर धीरे धीरे वो आकार बढ़ता रहता है। रोज़ बेटा चंद्रमा का आकार जो है वो बढ़ता घटता रहता है। चंद्रमा सिर्फ रात में क्यों दिखाई देते हैं? अरे भाई, दिन में सूर्य भगवान आ जाते हैं और उनकी लाइट इतनी तेज हो जाती है कि बेचारे चंदा मामा हमें दिखाई नहीं देते। दूसरे विषय को से जोड़कर चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है और पृथ्वी सूरज के। जी हाँ, चंदा मामा हमारे चारों ओर घूमते रहते हैं और हम लोग सूरज भगवान के चारों ओर घूमते रहते हैं। हम लोग मीन्स हमारी पृथ्वी जिसके ऊपर हम लोग रहते हैं। अगर मुझे चाँद पर जाने का मौका मिले तो मैं अपने साथ वही अपने आ, किसको लेके जाएंगे? अपने भाई बहन को ही लेके जाऊंगी किसी ना किसी को साथ में, ताकि वहाँ जा कर के थोड़ी मौज मस्ती भी हो जाए। कविता है, आपने लोगों से उनकी परछाई तो मिला दी। आइए अब देखें कि चंदा मामा की परछाई कहाँ पड़ती है और लोग उसे क्या समझते हैं। चंदा मामा की परछाई कहीं गिरी हुई है और लोगों ने उसे क्या समझ लिया है और उसके बाद उन्होंने क्या किया, यही हमने कविता में पढ़ा। फिर से एक बार रिवाइज करते हैं। गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। फंसी जाल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। सबने देखा एक अचंभा, मछुआरे ने जाल समेटा। कहीं नहीं थे चंदा मामा, कहाँ गए जी चंदा मामा। मछुआरे की मति चकराई, छांग झरोखे बोली ताई। पानी में जो दिखता बुद्धू, वो तो है चंदा की परछाई। हम्म गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। फंसे चाल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। हाँ जी, लोगों ने ये समझ लिया है कि चंदा मामा आज आसमान से गिरे और गिरे और कहाँ पड़े? ताल में, तालाब में।
फंसे जाल में। और तालाब में मछुआरे ने जाल बिछा रखा था और उस जाल में हमारे चंदा मामा फंस गए हैं। सबने देखा एक अचंभा और सब इस बात को देख के बहुत हैरान हो चुके हैं। मछुआरे ने जाल समेटा, मछुआरे ने भी फटाफट अपना जाल समेटा कि आज तो पकड़े गए चंदा मामा, आज तो जाल में चंदा मामा फंस गए हैं। लेकिन जैसे ही जाल समेटा और देखा तो कहीं नहीं थे चंदा मामा, नहीं मिले चंदा मामा भाई। कहाँ गए जी चंदा मामा? अब सब परेशान, गिरे तो यहीं थे, जाल में ही पड़े थे, लेकिन गए तो गए कहाँ, मिल क्यों नहीं रहे? मछुआरे की मती चकराई, छांग चरोखे बोली ताई। सारे टेंशन में आ गए, मती चकरा गई, दिमाग घूम गया मछुआरे का। मछुआरा जो मछलियाँ पकड़ता है उसका। अब सारी टेंशन को किसने देख लिया था? ताई ने देख लिया था। झांक झरोखे, तो अपनी विंडो से झांकते हुए, झरोखा में छोटी सी विंडो खिड़की से झांकते हुए ताई ने कहा, पानी में जो दिखता बुद्धू, क्या रे बुद्धू, जो पानी में दिख रहा है वो चंदा मामा नहीं है, वो कौन है? वो तो है चंदा की परछाई, वो तो सिर्फ उनकी परछाई है। चंदा मामा तो दूर हैं आसमान में, आप लोगों ने उनकी परछाई को ही पकड़ लिया है। काफ़ी अच्छी कविता है बेटा, I hope आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। एक बार इसे फिर से रीड करेंगे जैसे आप लोग रीड करके मुझे वीडियो सेंड करोगे। गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा, फंसे जाल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा, सबने देखा एक अचंभा, मछुआरे ने जाल समेटा, कहीं नहीं थे चंदा मामा, कहाँ गए जी चंदा मामा। मछुआरे की मती चकराई, छांग झरोखे बोली ताई, पानी में जो दिखता बुद्धू, वो तो है चंदा की परछाई। आगे बेटा अगर एक्सरसाइज की तरफ बढ़ते हैं तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आया है, लोगों को ऐसा क्यों लगा होगा कि चंदा मामा ताल में गिर गए हैं? क्योंकि लोगों ने चंदा मामा की परछाई को ही चंदा मामा समझ लिया था। अगर चंदा की जगह सूरज होता तो क्या होता? तब तो शायद लोग भाग जाते, इतनी गर्मी लगती उनको। तब यह कविता कैसे आगे बढ़ती? तो शायद से लोग, हो सकता है कि सूरज को पकड़ने के लिए भी भाग जाए। अगर आपको यह कविता अपने दोस्त को कहानी की तरह सुनानी हो तो आप किस तरह सुनाएंगे? जैसे मैंने आपको कहानी सुनाई थी श्री कृष्ण वाली स्टार्टिंग में, वैसे ही आप अपने दोस्त को सुनाओगे। कविता में कौन-कौन सी पंक्तियाँ दोहराई गई हैं, ऐसा कवि ने क्यों किया होगा? कविता में पंक्तियाँ बेटा जैसे यहाँ पे है, सबने देखा सबने देखा, सबने देखा सबने देखा, फंसे आ, ये पंक्ति यहाँ पर बार बार दोहराई गई है क्योंकि इसमें कविता में ये दो ही शब्द ऐसे हैं कि सबने देखा और जो देखा वही समझ लिया। और उस बात को करने का, उस काम को करने की उन लोगों ने कोशिश भी की है। किसी एक ने गलत सोच लिया कि चंदा मामा गिर पड़े हैं और सभी ने वैसा ही सोच लिया कि सच्ची में चंदा मामा गिर पड़े हैं, जो कि एक इम्पॉसिबल बात है। सबने क्या देखा? चंदा की परछाई देखी। सब किस बात से अचंभित हुए कि जाल में चंदा मामा है ही नहीं, गए तो कहाँ गए? इस बात से सब हैरान थे। ताई ने सबको क्या समझाया? ताई ने सबको समझाया कि बुद्धू राम, ये चंदा मामा नहीं है, ये चंदा मामा की परछाई है। कविता को अगर अगर शीर्षक बदलना पड़े तो हम क्या रख सकते हैं? चंदा मामा दूर के कुछ भी, चंद आओ पकड़े चंदा मामा, कुछ भी रख सकते हैं शीर्षक इसका। उसके बाद मिलते जुलते शब्द मीन जिनकी साउंड सेम होती है। मामा मामा के से मिलता जुलता जिसके पीछे माँ आता हो, Rama. Rama you can write परछाई, मिठाई। और उसके बाद नेक्स्ट पेज पर है विलोम शब्द। उल्टे अर्थ वाले शब्द आप लोगों को लिखने हैं। फ़र्स्ट वन is गिरना। गिरना का विलोम रहेगा उठना, हिलना, ठहरना, धूप, छाँव, दबाना, छोड़ना, हंसना, रोना, मीठा, खट्टा। गिरना की जगह आप लिखोगे उठना। मैं सुंदर नहीं लिख पाऊँगी, आप सुंदर लिखोगे। हिलाना, ठहराना, किसी चीज़ को हिलाना और उसे ठहराए रखना। धूप, धूप का लिखोगे छाँव, दबाना, छोड़ना, हंसना, रोना, मीठा, खट्टा। इस तरीके से आप आंसर लिखेंगे। इसके बाद आते हैं पर्यायवाची शब्द। तो धरती का भू, धरा लिख सकते हैं।
छताली सताह्ठ जीरो दो।
उसके बाद आकाश है, आकाश का आप नभ,
छताली सताह्ठ।
आसमान, हर एक के दो दो लिखने हैं बेटा। पानी, पानी का आप लिख सकते हो जल,
हेलो। छताली सताह्ठ।
नीर। वृक्ष का पेड़,
सताई सताह्ठ।
ज़ीरो दो।
तरु। डन।
दो सत्त छे सत्त ज़ीरो दो।
उसके बाद है सूरज। सूरज का आप लिख सकते हो रवि,
ठीक है ठीक।
सूर्य।
ठीक है ठीक है।
नेक्स्ट है हवा। हवा का पर्यायवाची आप लिख सकते हो वायु, पवन। ठीक है? और इन शब्दों का यूज़ करते हुए आपको एक पैराग्राफ भी लिखना है। आगे आते हैं मात्राएँ। काफ़ी दिन हो गए मात्राएँ किए हुए। दिन, चिट, लड़की, खरीद, गिर, पहुँची, परिवार, वापिस, मेरी, फिर बैंगनी, तितली। इस तरीके से आप मात्राएँ लगाएँगे। उसके बाद का क्वेश्चन है, धरती से आकाश से चीज़ें कैसी दिखती होंगी? धर, आकाश से धरती कैसी दिखती होगी? यहाँ पे आपको अर्थ की फ़ोटो बनानी है या आप पेस्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को सेल्फ जजमेंट करनी है। यहाँ पर आपका चैप्टर आपकी स्टूडेंट बुक में कंप्लीट होता है। रीडिंग ज़रूर कीजिएगा बेटा, वीडियो सेंड कीजिएगा। Thank you, have a good day. सुप्रभात बच्चों, ये आपकी हिंदी की क्लास है और आज हम हिंदी कवर करेंगे हिंदी की वर्क बुक में। हिंदी की अभ्यास पत्रिका जो आपकी है, उसे अभ्यास पुस्तक जो है उसे ओपन कीजिए। ये पेज नंबर है fifty nine. Page number fifty nine में पोएम है गिरे ताल में चंदा मामा, जो हम स्टूडेंट बुक में पाठमाला में रीड कर चुके हैं। यहाँ पर अभ्यास पत्र एक है। अभ्यास पत्र एक में परछाई देखकर अंदाज़ा लगाएँ कि ये परछाइयाँ किसकी हैं। ये परछाई आपको एक एक्टिविटी भी आपको बताई गई थी कि आपको परछाई देखनी है अपनी सुबह, शाम और दोपहर, और उसका डिफरेंस भी आप लोगों को जज करना है। सेम वैसे ही इसे देख के आपको क्या लग रहा है, ये किसकी परछाई है? मछली की। हम्म उसके बाद ये क्या नज़र आ रहे हैं आपको? सबसे पहले तो ये तितली नज़र आ रही है, ये बत्तख नज़र आ रही है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे चलें तो ये हमें हाथी नज़र आ रहा है और हाथी के बाद नीचे हमें कैंगरू नज़र आ रहा है, कंगारू। उसके बाद नेक्स्ट जो है बेटा, कंगारू के बाद ये पेड़ पे लटका हुआ कौन नज़र आ रहा है? बंदर। ठीक, परछाई को देखकर ही हमने पहचान लिया ये कौन कौन से जानवर हैं। उसके बाद अभ्यास पत्र दो है, इस कविता में आए शब्दों में किन किन मात्राओं का प्रयोग किया गया है, सूची बनाएँ। इस कविता में आए शब्दों में किन किन मात्राओं का प्रयोग किया गया है, तो आपको कविता को पढ़ना है। आ की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, ए की मात्रा, ओ, अ, उ की मात्रा वाले शब्द आपको लिखने हैं। ज़रूरी नहीं है कविता से ही लिखें, कविता से जो शब्द मिल जाएं वो ज़रूर लिखिएगा और उसके बाद आप लोग अपनी मर्ज़ी से भी लिख सकते हैं। मात्राओं में मैं हेल्प नहीं करूंगी क्योंकि केजी क्लास से आप लोग मात्राएं पढ़ते आ रहे हैं, अब तक आपकी मात्राएं परफेक्ट होनी चाहिए। कविता की ये पंक्तियाँ पढ़ें और इनको ध्यान में रखते हुए एक चित्र बनाएं। गिरे ताल में चंदा मामा, सबने देखा सबने देखा। तो चंदा मामा तालाब में गिरे पड़े हैं, इससे रिलेटेड आपको चित्र बनाना है। तो चित्र बनाने के लिए आप लोग क्या कीजिएगा, एक तो यहाँ पे तालाब ऐसे पानी जैसा बना दीजिएगा और उसमें शो कर दीजिएगा कि चंदा मामा गिरे हुए हैं। ऐसे यहाँ पे सुंदर से चंदा मामा बना दीजिएगा जो तालाब में गिरे हुए हैं। इस तरीके का एक सुंदर सा चित्र आप लोगों को बनाना है। हिंदी की वर्कबुक में बेटा इतना ही है, तीन ही वर्कशीट्स हैं आपकी, मात्राओं से रिलेटेड है। इस कविता में मोस्टली मात्राओं पे कंसंट्रेट किया गया है। इसके बाद अगर किसी को कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। Thank you, have a good day.